हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में काफ़ी इंपॉर्टेंट और क्रूशियल टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं, जिससे आप अपने लॉस को काफ़ी हद तक अवॉइड कर सकते हो। यहाँ मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप रिवर्सल या फिर बिग करेक्शन को आइडेंटिफाई कर सकते हो, अर्ली आइडेंटिफाई कर सकते हो। इससे बेनिफिट क्या होगा? इससे यहाँ पे आपको दो बेनिफिट मिलेगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे देख सकते हैं मार्केट आपका अपसाइड की तरफ गया है। यहाँ पे हम पेन ले लेते हैं, देखिए मार्केट आपका अपसाइड की तरफ गया है और इसके बाद यहाँ पे हमें अच्छा खासा करेक्शन भी देखने को मिला है। और मोस्टली लोग क्या होते हैं इस पार्टिकुलर जोन में, मोस्टली लोग क्या करते हैं, गलत ट्रेड इनिशिएट करते हैं, गलत ट्रेड लेते हैं और एज ए रिजल्ट वो यहाँ पे ट्रैप यानी जाल में फंस जाते हैं और फाइनली उनका जो ट्रेड रहता है वो लॉस में खत्म होता है। तो अगर आप इस अर्ली रिवर्सल या फिर करेक्शन को आइडेंटिफाई कर लेते हैं तो यहाँ पे आप ट्रैप और लॉस की जो प्रोबेबिलिटी है, प्रोबेबिलिटी है इसको आप यहाँ पे हटा सकते हैं। यानी एक चीज़ यहाँ पे आपको बेनिफिट होगा कि आप यहाँ पे ट्रैप और लॉस से बच सकते हैं। दूसरा बेनिफिट क्या होगा कि इसके बेसिस पे आप वापस से एक ट्रेड पोजीशंस इनिशिएट करके और यहाँ से आप प्रॉफिट बना सकते हैं। और इसके बेसिस पे आप ऑप्शंस में भी ट्रेड कर सकते हैं, फ्यूचर्स में भी ट्रेड कर सकते हो, इंट्राडे में भी ट्रेड कर सकते हो, शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग भी कर सकते हो, बीटीएसटी भी कर सकते हो, सारा कुछ ट्रेड कर सकते हैं क्योंकि इसको आप डिफरेंट टाइम फ्रेम में इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी भी टाइम फ्रेम में इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं आपको अलग-अलग टाइम फ्रेम का एग्जाम्पल भी बताऊंगा। तो चलिए इसी चीज़ को हम इस वीडियो में समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे अब हम निफ्टी के फाइव मिनट के चार्ट पे आ गए और निफ्टी के फाइव मिनट के चार्ट में आप क्या कर सकते हैं, इसके बेसिस पे आप इंट्राडे ट्रेडिंग आसानी से कर सकते हैं। और यहाँ पे हम क्या आइडेंटिफाई करेंगे, रिवर्सल या फिर करेक्शन को अर्ली आइडेंटिफाई करेंगे। कैसे, वो चलिए सीखते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको क्या फाइंड करना होता है, हम फाइव मिनट के चार्ट पे आ गए। यहाँ पे आपको फाइंड करना होगा support level, base formation find करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे प्राइस आपका आया है, उसके बाद प्राइस ऊपर गया, फिर इसी लेवल पे आया, यानी ये हमारा क्या हो गया, बेस फॉर्मेशन सपोर्ट फॉर्मेशन हो गया। तो इन दोनों स्ट्रेट लाइन को ज्वाइन करते हुए एक लाइन हम ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद यहां से हम देखेंगे कि एक हमें इंक्लिनेशन मिलना चाहिए अपसाइड की तरफ, जैसे यहां पे हमें देखने को मिल रहा है इंक्लिनेशन, कंप्लीट इंक्लिनेशन अपसाइड की तरफ। मार्केट अगर आपका इस तरीके से जा रहा है तो वैसा हमें नहीं चाहिए, हमें कंप्लीट इस तरीके से लगभग 45 डिग्री के साथ मार्केट जाना चाहिए, या फिर इसी से मिलता जुलता मार्केट आपका इसी पेज से अपसाइड की तरफ जाना चाहिए, ठीक है। तो उसके बाद क्या करेंगे, हम यहाँ पे इन सब लो को ज्वाइन करते हुए एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पे हमारा बस दो ही चीज आइडेंटिफाई करना, सबसे पहले सपोर्ट लेवल आइडेंटिफाई करना जो कि हमने आइडेंटिफाई कर लिया, फिर इसके बेसिस पे एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना है। उसके बाद सपोर्ट लेवल से हमें देखना है कि प्राइस यहाँ से अप साइड की तरफ जाना चाहिए, एकदम इस तरीके से। आगे और भी एग्जांपल लेंगे, उसके बाद अब हम इसके बेसिस पे कैसे एंट्री लेंगे, और ये सारा काम इंट्राडे लेवल के बेसिस पे ही हो रहा है। देख सकते हैं सेम डे के बेसिस पे हो रहा है। यहाँ पे आपका 10 ए एम के करीब है और यहाँ पे जो फॉर्मेशन हुआ है आपका 12 पी एम के आसपास हुआ है। और ये सारा काम इंट्राडे में शुरू होगा और इंट्राडे में प्रॉफिट बुक करके खत्म भी होगा। उसके बाद जैसे ही इस लाइन को प्राइस ब्रेक करके नीचे आएगा, हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम इंट्राडे में सेल पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। ठीक है, देखिए यहाँ पे जैसे ये क्लोजिंग दिया इसके नीचे, अगला कैंडल जैसे ही ओपन होगा ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा बन जाएगा यहाँ पे एंट्री पॉइंट, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल करेंगे। एंट्री पॉइंट क्लियर, कोई भी कंफ्यूजन नहीं है। तो जो हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया उसके नीचे क्लोजिंग देना चाहिए, ये कैंडल क्लोजिंग दिया, अगला कैंडल जैसे ही ओपन हुआ है यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। अब यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस क्या होगा, जो भी इस पार्टिकुलर मोमेंटम का पार्टिकुलर जो रेंज दिखाया है इसका जो भी हाईएस्ट पॉइंट होगा ये हमारा एसएल के रूप में काम करेगा। टारगेट प्राइस क्या होगा, जो हमने सपोर्ट लाइन ड्रॉ किया है ये सपोर्ट लाइन मेरा टारगेट प्राइस होगा। यानी यहाँ पे कुछ भी हमने फालतू ड्रॉ नहीं किया, सबका एक इंपॉर्टेंस है, सबका काम है। यहाँ पे सपोर्ट लाइन का काम क्या है, टारगेट हमें बताता है, और ये जो ट्रेंड लाइन हमने ड्रॉ किया ये हमें एंट्री पॉइंट देता है, और इस पार्टिकुलर मोमेंट में जो भी हाईएस्ट पॉइंट बनता है वो हमारा एसएल बन जाता है। तो देखिए यहाँ पे वेल डिफाइंड स्टॉप लॉस है, एंट्री पॉइंट है और टारगेट प्राइस है, और सेम इंट्राडे में ये आपका विद इन वन आवर इसने टारगेट प्राइस को हिट किया। तो यहाँ पे हम जो एंट्री लिए हैं वो किस लेवल पे है, वो है आपका 16,390 के करीब यहाँ पे हमने एंट्री लिया। और टारगेट प्राइस की बात करें तो 340 टारगेट प्राइस है, यानी यहाँ पे हमारा 50 पॉइंट का टारगेट प्राइस है और विद इन वन आवर में 50 पॉइंट्स मिल गया इंट्राडे में, वो बहुत बड़ी बात होती है। और यहाँ पे आपको ऑप्शंस फ्यूचर सब में अच्छा खासा ट्रेड सेटअप मिलता हुआ दिखेगा। तो इन सब के बेसिस पे हम ऑप्शंस में क्या ट्रेड ले सकते हैं, तो इसको मैं क्लियर कर दिया। अब देखिए हमें एंट्री कहाँ पे लेना है, इसके करीब यानी 16,390 के लेवल पे हमें एंट्री लेना है, यानी यहाँ पे हमें पुट ऑप्शंस बाय करना है क्योंकि मार्केट का जो मोमेंटम है वो नीचे साइड की तरफ जाएगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 16,400 जो इससे नियरेस्ट आपका स्ट्राइक प्राइस होगा, इसका पुट ऑप्शंस यहाँ पे हम बाय करेंगे। अब मार्केट यहाँ से आपका लगभग 50 पॉइंट्स का गिरावट दिखाया है, तो अगर हम 16,400 का पुट ऑप्शंस बाय करते हैं तो यहाँ भी एटलीस्ट हमें 25 से 30 पॉइंट का बेनिफिट आसानी से मिलता हुआ दिख जाएगा। तो इसके बेसिस पे आप ऑप्शंस में भी ट्रेड ले सकते हैं, फ्यूचर्स में तो ले ही सकते हैं, और चाहो तो आप इंट्राडे में भी ट्रेड ले सकते हो। ये क्लियर हो गया। अब यहाँ पे हम एक और एग्जांपल देखते हैं, यहाँ पे हम बहुत सारे एग्जांपल देखेंगे जिससे आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। अब हम यहाँ पे बैंक निफ्टी के 5 मिनट के चार्ट पे आते हैं। निफ्टी और बैंक निफ्टी हमने इसलिए लिया क्योंकि मोस्टली लोग निफ्टी और बैंक निफ्टी के इंट्राडे में ट्रेड करते हैं। अब यहाँ पे हमें सेम चीज फाइंड करना, सबसे पहला क्या फाइंड करना, सबसे पहला हमें सपोर्ट या फिर आप बेस फॉर्मेशन बोल सकते हैं।
अब यहाँ पे देखिए एक सपोर्ट यहाँ पे बना, फिर प्राइस ऊपर गया, दोबारा सपोर्ट यहाँ बना, जैसे ही दो सपोर्ट बना और एक यहाँ पे भी सपोर्ट ले सकते हैं। तो इन तीनों लाइन को ज्वाइन करते हुए एक स्ट्रेट लाइन यहाँ पे हमने ड्रॉ कर लिया और इसी बीच में एक सपोर्ट यहाँ पे भी हमारा बनता हुआ दिखा। उसके बाद हमें क्या फाइंड करना है कि प्राइस आपका साफ अपसाइड की तरफ जाना चाहिए। ऐसा कुछ नहीं हुआ है, यहाँ पे छोटे से टाइम पीरियड के लिए गया है, इसको हम यहाँ पे इग्नोर कर देंगे, ज़्यादा कुछ नहीं है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे प्राइस आपका अच्छा खासा अपसाइड मूव दिखाया और काफ़ी शार्प अपसाइड मूव दिखाया। ये आपका 45 डिग्री से भी ज़्यादा स्ट्रेट है, तो जितना ज़्यादा स्ट्रेट रहेगा हमारे लिए उतना ज़्यादा बेनिफिट है। तो यहाँ पे हम फर्स्ट दो कैंडल को लो को ज्वाइन करते हुए स्ट्रेट लाइन हमने ड्रॉ कर लिया। अब हमें क्या चाहिए, क्लोजिंग जैसे ही इस लाइन के नीचे देगा, उसके बाद अगला कैंडल जैसे ही ओपन होगा वहां पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये वाला जो कैंडल है ये क्लोजिंग इस लाइन के नीचे दिया, तो अगला कैंडल जो भी होगा ये हमारा बन जाएगा एंट्री पॉइंट और यहाँ पे हम सेल पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। अगर हम इस लेवल की बात करें तो ये आपका लगभग है 35,250 के करीब, यानी यहाँ पे हम जो अपना सेल पोजीशंस इनिशिएट किए वो 35,250 के करीब अपना सेल पोजीशंस इनिशिएट किए। स्टॉप लॉस के लिए क्या बताया था, इस पार्टिकुलर रेंज का जो भी हाईएस्ट पॉइंट रहेगा वो हमारा एसएल के रूप में काम करेगा। और उसके बाद टारगेट प्राइस क्या होगा, बेस लाइन, ये हमारा टारगेट प्राइस होगा। तो टारगेट प्राइस होगा 34,950 के आसपास ये मेरा टारगेट प्राइस रहेगा। देख सकते हैं सेम डे 10 बजे करीब ये फॉर्मेशन दिया है और लगभग आपका 1 से 2 बजे के आसपास इसने टारगेट को हिट कर दिया, यानी इंट्राडे में यहाँ पे हमें प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा है और लगभग आपका 300 पॉइंट का प्रॉफिट मिला। तो जो भी लोग फ्यूचर्स में ट्रेडिंग करेंगे वो 300 पॉइंट छोड़ सकते हैं, 150 से 200 पॉइंट इवन 250 पॉइंट तक का प्रॉफिट बना सकते हैं। और जो लोग ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं वो इसके आसपास वाला स्ट्राइक प्राइस लेके ऑप्शंस में भी यहाँ पे आप 50 से 100 पॉइंट आसानी से बैंक निफ्टी में इसके बेसिस पे बना सकते हैं। इसके बेसिस पे आप इंट्राडे ऑप्शंस में या फिर फ्यूचर्स में या फिर जिस भी मेथड से आप ट्रेडिंग करेंगे सब मेथड में प्रॉफिट बनता हुआ दिखेगा। और ये हमारा पर्सनल रिसर्च है, इस तरह का STRATEGY आइडिया आपको शायद ही कहीं देखने को मिला होगा। और यहाँ पे जैसे ही साफ करेक्शन देखने को मिलता है उसके बाद ये ज़्यादा देर तक रहेगा नहीं। इसके बाद क्या होगा, प्रॉफिट बुकिंग आता है और थोड़ा बहुत रिवर्सल या फिर करेक्शन आप बोल सकते हैं, क्योंकि जिस भी लोग यहाँ पे बाई किए होंगे, यहाँ पे बाई किए होंगे, यहाँ पे बाई किए होंगे, उन्होंने क्या देखा कि बहुत जल्दी प्रॉफिट आ गया और जितना जल्दी प्रॉफिट आता है लोग उतना जल्दी मार्केट से निकलना चाहते हैं। जो बड़े-बड़े ट्रेडर्स रहते हैं वो क्या करते हैं, मार्केट में कम टाइम के लिए एंट्री लेते हैं। जितना कम टाइम के लिए आप मार्केट में एंट्री लोगे रिस्क उतना ही कम होगा, क्योंकि मार्केट में कभी भी कुछ भी हो सकता है। इसलिए जो बड़े-बड़े ट्रेडर रहते हैं वो मोमेंटम के साथ खेलते हैं। जब मोमेंटम आता है एंट्री लेते हैं और 5 से 10 मिनट, 15 मिनट या मैक्सिमम 1 घंटे में वो बाहर निकल जाते हैं। ज़्यादा टाइम तक के लिए मार्केट में एंट्री नहीं लेते हैं। जितना ज़्यादा टाइम के लिए रुकोगे मार्केट में उतना ज़्यादा रिस्क इंक्रीज होगा। इसलिए जल्दी प्रॉफिट आता है वो लोग अर्ली एग्जिट कर जाते हैं और एज ए रिजल्ट क्या होता है, थोड़ा बहुत यहाँ पे हमें मार्केट नीचे साइड की तरफ देखने को मिलता है और उसी को हमने यहाँ पे पिक किया है और उसी के बेसिस पे यहाँ पे हम ट्रेड सेटअप तैयार करके प्रॉफिट बना सकते हैं। और जो जनरली गिरावट दिखाता है, ये जो बेस लाइन तक गिरावट है, यहाँ तक गिरावट देखने को मिलता है। इसके बाद प्राइस आपका हो सकता है इसको भी ब्रेक करके नीचे चले जाए या फिर यहाँ से रिवर्सल लेके अपसाइड की तरफ भी जा सकता है। तो यहाँ पे हम और एग्जाम्पल लेते हैं। अब हम यहाँ पे आते हैं स्टॉक्स पे, टीसीएस 15 मिनट के चार्ट। मैंने क्या बोला था कि इस STRATEGY को आप किसी भी टाइम फ्रेम में इस्तेमाल कर सकते हैं। दो एग्जांपल हमने 5 मिनट वाला लिया, अब यहाँ पे हम 15 मिनट वाला एग्जांपल ले रहे हैं। अब इसको भी थोड़ा सा यहाँ पे हम एडजस्ट कर लेते हैं ताकि आपको यहाँ पे समझने में और देखने में आसानी हो। तो यहाँ पे देखिए टीसीएस का 15 मिनट का चार्ट है जो कि मैंने ऑलरेडी बता दिया। अब यहाँ पे क्या फॉर्मेशन करना, सबसे पहले हमें क्या फाइंड करना, सबसे पहले हमें फाइंड करना है बेस फॉर्मेशन यानी सपोर्ट लेवल फाइंड करना। अब देखिए यहाँ पे ये है, फिर यहाँ पे आया, फिर यहाँ पे आया, मतलब ये आपका स्ट्रेट लाइन वाला बेस फॉर्मेशन नहीं कर रहा। और ये भी चीज़ आपको ध्यान रखना है कि हमेशा जो बेस फॉर्मेशन होगा वो स्ट्रेट लाइन में नहीं होगा। यहाँ पे क्या हो रहा, आपका हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा और हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन करते हुए ये आपका सपोर्ट लेवल बना रहा है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इन सब पॉइंट को ज्वाइन करते हुए एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। तो ये हमारा क्या हो गया, बेस फॉर्मेशन, ये हमारा सपोर्ट लाइन, यानी पहला पॉइंट क्लियर। दूसरा पॉइंट, हमें शार्प इंक्लिनेशन इस तरह का अपसाइड मूव हमें खोजना, आइडेंटिफाई करना जो कि सपोर्ट लेवल से फॉर्मेशन हो। अब देखिए यहाँ पे हमें शार्प इस तरह का अपसाइड मूव देखने को मिला है। इसके बाद हम क्या करेंगे, जैसे ही प्राइस इस लाइन के नीचे क्लोजिंग देगा, ये कैंडल पे क्लोजिंग मिला, उसके अगले कैंडल पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम एंट्री लेंगे सेल साइड की तरफ, ठीक है। उसके बाद हमारा स्टॉप लॉस क्या होगा, इस पार्टिकुलर रेंज का जो भी हाईएस्ट पॉइंट होगा वो हमारा एसएल के रूप में काम करेगा, यानी इस पॉइंट को अभी तक यही हाईएस्ट पॉइंट है, इस पॉइंट को हम एज ए एसएल की तरह काम करें। और उसके बाद देखिए थोड़ा सा नीचे आया, फिर ऊपर गया और इसने यहीं पे क्या किया, एसएल को हिट कर दिया, यानी यहाँ पे मुझे नुकसान हुआ लेकिन छोटा सा नुकसान हुआ, और कभी-कभी इसके बेसिस पे आपको नुकसान भी हो सकता है, इसलिए मैंने यहाँ पे निगेटिव भी बताया, सारा का सारा पॉजिटिव एग्जाम्पल नहीं बताया। यहाँ पे मेरा एसएल हिट हुआ है, देख सकते हैं ये स्ट्रेट लाइन है, यहाँ पे हमारा एसएल था और इससे ऊपर ही निकला है, यानी इसने आसानी से एसएल हिट कर दिया। लेकिन यहाँ पे हम कुछ चेंज नहीं करेंगे, एक एसएल हिट हो गया तो हमारा STRATEGY कुछ चेंज नहीं होगा, क्योंकि इस STRATEGY का एक्यूरेसी लेवल जो है वो आपका 80% है और हमारा दूसरा जो भी STRATEGY रहता उन सब का जो हाईएस्ट एक्यूरेसी रहता वो 60 टू 70% ही रहता है। तो जो भी STRATEGY हम यूज़ करते हैं उन सब में सबसे हाईएस्ट एक्यूरेसी लेवल इसी का है, अगर हम इंट्राडे लेवल के बेसिस पे बात करें तो। 15 मिनट में भी देख सकते हैं ये आपका इंट्राडे में ही फॉर्मेशन दिया है और इंट्राडे में ही आपका छोटा सा एसएल हिट किया है। तो कई बार आपका एसएल भी हिट होगा, उससे घबराना नहीं है, लेकिन ये STRATEGY मैक्सिमम टाइम आपको प्रॉफिट देता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पे हम एक और एग्जांपल पे आते हैं और ये हमारा विप्रो का डेली चार्ट। अब यहाँ पे देख सकते हैं ये विप्रो का डेली चार्ट है, यानी यहाँ पे हम लॉन्गर टाइम फ्रेम में आ गए। अब लॉन्गर टाइम फ्रेम के बेसिस पे आप इंट्राडे ट्रेडिंग कर नहीं सकते हो और ये आपका एफ एन ओ स्टॉक्स है, तो यहाँ पे आप एफ एन ओ में ट्रेडिंग कर सकते हो। और क्योंकि डिलीवरी में आप सेल नहीं कर सकते हो, इसलिए जो स्विंग ट्रेडिंग वाला ऑप्शन होता है वो भी यहाँ पे थोड़ा बहुत क्लोज होता हुआ दिखेगा। और यहाँ पे इसके बेसिस पे अभी हम आपको बता रहे हैं कि कैसे आप करेक्शन को आइडेंटिफाई कर सकते हो, लेकिन सेम तरीके से हम देखेंगे कि इसके बाद हमें अपसाइड की तरफ भी ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। इसके अपोजिट वाला भी STRATEGY आपके साथ हम नेक्स्ट वीडियो में शेयर करेंगे, लेकिन इस वीडियो में आपको इसी पे फोकस करना है। तो सबसे पहले हमें फाइंड क्या करना, हमें बेस फॉर्मेशन फाइंड करना। और यहाँ पे देख सकते हैं ये एक सपोर्ट बना है, ये भी लगभग उसी के आसपास सपोर्ट बना, फिर यहाँ पे सपोर्ट बना है। जैसे ये तीन पॉइंट मिला, तीनों पॉइंट को ज्वाइन करते हुए एक स्ट्रेट लाइन हमने यहाँ पे ड्रॉ कर दिया। उसके बाद अब हमें क्या फाइंड करना, शार्प इंक्लिनेशन यानी शार्प अपसाइड मूव दिखना चाहिए इस तरह से। तो हमें इससे पहले कहीं देखने को नहीं मिला, इससे पहले हमें छोटा सा देखने को मिला, लेकिन इतने छोटे से के लिए हम जाएंगे नहीं, थोड़ा बड़ा होना चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं अच्छा खासा अपसाइड मोमेंटम देखने को मिला है, यानी एटलीस्ट आपका पाँच से सात कैंडल या फिर उससे ज़्यादा दस कैंडल के आसपास आप एवरेज ले सकते हैं। उससे कम होगा तो हम नहीं जाएंगे, उससे ज़्यादा होगा तो यहाँ पे जाने की हम कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस कैंडल के लो और इस कैंडल को लो को ज्वाइन करते हुए एक स्ट्रेट लाइन हमने यहाँ पे ड्रॉ कर दिया। अब हमारा एंट्री पॉइंट क्या होगा, मैंने ऑलरेडी सारा बता दिया, मैं मल्टीपल एग्जाम्पल बता रहा हूँ ताकि आपको जो कॉन्सेप्ट है क्लियरली समझ में आ जाए। क्लोजिंग हमें इस लाइन के नीचे चाहिए, यहाँ पे क्लोजिंग हमें इस लाइन के नीचे मिला और यहाँ पे हम क्या करेंगे, एंट्री लेंगे सेल साइड की तरफ। और एंट्री पॉइंट क्या हो जाएगा, लगभग आप मान के चल सकते हैं कि 590 के आसपास मेरा यहाँ पे सेल साइड की तरफ एंट्री पॉइंट बन जाएगा। एसएल जो हमारा ये पॉइंट है ये हमारा एसएल के रूप में काम करेगा। उसके बाद प्राइस ऊपर गया, हमारा एसएल हिट नहीं हुआ, बार बार एसएल हिट नहीं होगा। कभी कभी आपका एसएल हिट होगा, 10 ट्रेड में से आपका 2-3 ट्रेड में एसएल हिट होगा, बाकी सारे में प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। उसके बाद टारगेट प्राइस आपको पता ही है, नीचे में जो बेस फॉर्मेशन हुआ है ये हमारा टारगेट के रूप में काम करेगा। और उसके बाद प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आया और टारगेट को हिट किया। यहाँ पे हम डेली चार्ट यूज़ करें तो आपको टारगेट नीचे आने में टाइम लग सकता है। अब यहाँ पे आपको डुअल बेनिफिट कैसे होगा, सबसे पहले अगर आप चाहे लॉन्ग टर्म के लिए बाई कर रहे हो या शॉर्ट टर्म के लिए बाई कर रहे हो, आपने देखा कि इस तरह का फॉर्मेशन कर रहा है और प्राइस आपका इस तरीके से ऊपर जा रहा है, तो यहाँ पे ज़्यादा देर तक इस तरीके से ऊपर नहीं जाएगा। इसके बाद प्राइस को गिरना ही गिरना है, चाहे अभी गिरे या फिर 10 दिन बाद गिरे या फिर 15 कैंडल बाद गिरे, गिरना ही गिरना, बस हमें इंतजार करना है इसके नीचे। तो अगर आपने इस पार्टिकुलर जोन में कहीं पे भी बाई किया तो जैसे ही प्राइस इसके नीचे क्लोजिंग दिया, यहाँ पे आप क्या करोगे, एग्जिट करोगे, यानी सही टाइम पे आप एग्जिट करके अच्छा खासा प्रॉफिट बना लिए। पहला बेनिफिट आपको ये मिल रहा है। दूसरा बेनिफिट, अगर आपने इस पार्टिकुलर जोन में एंट्री नहीं किया, आप लेट से इसको आइडेंटिफाई किए, इस पीरियड में आप इसको आइडेंटिफाई किए, इस पीरियड में आप क्या कर सकते हो, एंट्री करके फंस सकते हो। लेकिन अगर आपको ये सारा कुछ आइडिया होगा तो क्या करोगे, दूसरा बेनिफिट होगा कि आप यहाँ पे ट्रैप से बच सकते हो। तीसरा बेनिफिट क्या होगा कि इसके बेसिस पे आप ट्रेड लेके, जो यहाँ पे हमने देखा था कितना पॉइंट का प्रॉफिट बना है, लगभग आपका ये 530 के करीब है।
यानी यहाँ पे हमने 60 पॉइंट का प्रॉफिट बनाया। परसेंटेज टर्म्स में देखें तो 10% का रिटर्न हमें मिला है, वो भी ज़्यादा टाइम में नहीं, शॉर्ट टाइम में मिला, तो अच्छा खासा रिटर्न मिला। और तीसरा बेनिफिट है कि यहाँ पे हमें अच्छा खासा प्रॉफिट मिला, जहाँ पे हम ट्रैप में फंस सकते थे, नुकसान कर सकते थे, वहाँ पे हमें प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा। तो एक चीज़ हमने फाइंड किया, यहाँ पे हमने देखा कि हमें मल्टीपल बेनिफिट मिलता हुआ दिख रहा है। तो यही चीज़ आपको बताना था। और ये एक यूनिक STRATEGY है जिसके बेसिस पे आप इंट्राडे, बीटीएसटी, स्विंग ट्रेडिंग सब में काम कर सकते हैं, फ्यूचर्स ऑप्शन सब में काम कर सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं कि आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर समझ में आ गया होगा। अगर आपको इसी तरह का यूनिक वीडियो चाहिए तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक करके हमें इनकरेज करते रहिए, ताकि हम इस तरह के और भी वीडियो आपके सामने लाते रहेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।